सबसे बड़ा एक सवाल आता है cma स्टूडेंट्स के मन में कि सर Single ग्रुप करूं कि Both ग्रुप करूं। अगर आप यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो देख के परेशान हो चुके हैं तो एक रिसर्च वीडियो जो मैंने बनाई है खास तौर आपके, आपके लिए, इसके अंदर मैं आपको तीन बातें आपको बताने वाला हूं। पहली बात कि जो हमारे Dhruv Coaching Classes के पास्ट चार अटेम्प्ट के जो बच्चे हैं, आठ सौ एक बच्चे जो हमारे यहाँ से पास हुए हैं, पास होने वाले जो बच्चे हैं, उनका ट्रैक रिकॉर्ड मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि उनमें Single ग्रुप और Both ग्रुप देने वालों को फायदे नुकसान क्या क्या हुए। पहली बात। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि Both ग्रुप कौन कर सकता है, क्या क्या उसके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए तो वो Both ग्रुप कर सकता है। तीसरा मैं आपको बताना चाहता हूं Single ग्रुप के फायदे और नुकसान, और लास्ट में बताना, थर्ड नंबर पे बताना चाहता हूं फाइनल कंक्लूजन। ये तीन बातें आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, फुल्ली रिसर्च करके मैंने आपको वीडियो बनाई, आपके सारे सवालों के जवाब इसके अंदर मिल जाएंगे। पहला मुद्दा बच्चों, आठ सौ एक बच्चे जो हमारे यहाँ से पास हुए हैं पिछले चार अटेम्प्ट में, पासिंग जो स्टूडेंट है उनके ऊपर जो ये रिसर्च बेस्ड है। पहली बात आती है सर कि who can do both group. देखिए बच्चों, दो तरह के स्टूडेंट हैं। पहला है जो बच्चे अभी अभी फाउंडेशन पास होके इंटर करेंगे, या फिर जो बच्चे बीकॉम पास होने के बाद इंटर में या फाइनल में आते हैं। अगर बच्चों आप फाउंडेशन वाले बच्चे हैं तो आपको नौ महीने की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। अगर आप Both ग्रुप करना चाहते हैं तो जिसमें छह महीने की क्लास होगी, तीन महीने आपको test series के लिए डिवोट अलग से करने पड़ेंगे, रिवीजन एंड test series के लिए। डेली बच्चों अगर आपके पास में चार से पांच घंटे पढ़ने की क्षमता है और आप नौ से दस घंटे पढ़ सकते हो लास्ट तीन महीने में, जब आपके एग्जाम चलेंगे, जब टेस्ट चलेंगे, जब नौ से दस घंटे अगर आप पढ़ सकते हो तो आप Both ग्रुप करने लायक मटेरियल हैं। अगर बच्चों आप बीकॉम पास स्टूडेंट हैं, बीकॉम दो तरह के स्टूडेंट पास होते हैं, एक जुगाड़ स्टूडेंट जो रात को पढ़ के पास होते हैं, जिनको रात को ही पता लगता है कि सब्जेक्ट का नाम क्या है, है ना। अगर वो स्टूडेंट है तो अभी आपको नौ महीने की पढ़ाई इसी रूट पे वापस आना पड़ेगा आपको, चार से पाँच घंटे डेली और नौ से दस घंटे लास्ट के तीन महीने में। अगर आप सीरियस स्टूडेंट हैं, मतलब आपके साठ सत्तर अस्सी परसेंट नंबर हैं, बिल्कुल पढ़ के रीजनेबल तरीके से आप बीकॉम में पढ़ाई कर चुके हैं, क्योंकि वही इंटर में पढ़ने वाले हैं, उसी का अपडेटेड वर्जन, तो आपको ये वाला जो नौ महीने वाला जो काम है वो लगभग आप सात महीने में कर पाएंगे अगर आप में भूख है तो। दिन में आपको पाँच से छः घंटे पढ़ाई करनी है और लास्ट एग्जाम टाइम में आपको दस से बारह घंटे की पढ़ाई करनी है। दूसरी बात है सर, अगर ये इन बच्चों में है तो अगर बेनिफिट क्या क्या होते हैं Both ग्रुप के, अगर हम Both ग्रुप के लिए जाते हैं तो अगर बच्चों आप cma जॉब के लिए पर्सपेक्टिव से कर रहे हैं और जॉब में भी दो जॉब, या तो पीएसयू या एमएनसी। पीएसयू बोले तो public sector undertaking government job, अगर वहां पे शॉर्ट लिस्टिंग का प्रेफरेंस मिलता है, यहाँ पे भी शॉर्ट लिस्टिंग मतलब कंपनियां जॉब के लिए आपको पहले इंटरव्यू आपकी प्रेफरेंस पहले मानी जाएगी, बशर्ते जो Single ग्रुप वाले स्टूडेंट हैं उनके मुकाबले आपको पहले वो अपॉर्चुनिटी मिलेगी। रैंक उन्हीं की निकलती है बच्चों जो Both ग्रुप देते हैं। रैंक जो पचास रैंक निकलती है पहले इंस्टीट्यूट जो देता है, जिस, जिससे गोल्ड मेडल वगैरह थोड़ा न्यूज़ मेकिंग होता है, वो उससे रैंक भी उन्हीं की निकलती है जो Both ग्रुप देते हैं। सेट ऑफ का एक बेहतरीन फायदा मिलता है जो Both ग्रुप देते हैं। सर सेट ऑफ का मतलब देखो, पास्ट के रिजल्ट दिखाता हूँ मैं आपको, सेट ऑफ का मतलब क्या होता है। देखो ये हमारे फाउंडेशन इंटर दो हज़ार उन्नीस दिसंबर के जो अटेम्प्ट के जो रिजल्ट हैं, इसमें मैं आपको डायरेक्ट सेट ऑफ वाले बच्चों पे लेके चलता हूँ। इंटर के अंदर बच्चों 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 देखो इंटर के अंदर सेट ऑफ क्या होता है। देखो दोनों ग्रुप में आपको 200 200 नंबर चाहिए। अगर एक में एक सौ छियानवे नंबर आए और दूसरे में 204 आए तो टोटल 400 हो गए, दोनों ग्रुप पास माने जाएंगे। अगर एक ही ग्रुप देते तो आपको एक सौ छियानवे नंबर वाला एक ग्रुप वापस देना पड़ता। एक सौ निन्यानवे, दो सौ एक, एक सौ सतानवे, दो सौ तीन। देखो कितने बच्चे सेट ऑफ का फायदा लेके चलते हैं, कितने बच्चे फायदा लेके चलते हैं। दो सौ सत्रह, एक सौ सत्तानवे। ये सेट ऑफ का फायदा नहीं मिलता अगर आप Both ग्रुप नहीं करते हैं तो। अगर आप एक ही करते तो इनका एक ही ग्रुप पास माना जाता, दूसरा ग्रुप इनको वापसी देना पड़ता। और दूसरी बात, ये जो बच्चे हैं, ये जो अगर वीडियो देख रहे होंगे तो ये ज़रूर बच्चे आ, ये सिर्फ मेहनती लोग थे बस, ऐसा नहीं था कि ये कोई बॉर्न टू इंटेलिजेंट थे, बस पुश करते गए करते गए करते गए और भगवान की दया से इन्होंने Both ग्रुप कर लिया है। हर अटेम्प्ट में आपको ऐसे केस मिल जाएंगे, हर अटेम्प्ट में। दिसंबर 2020 का देखेंगे आप, दिसंबर 2020 का रिजल्ट देखेंगे आप, वहां पे भी आपको कुछ बच्चे मिल जाएंगे। देखो दो सौ तेरह, दो सौ तेरह, एक सौ सतानवे, दो सौ सात, दो सौ नौ, ये तो नहीं है सेटअप, दो सौ इकतीस, एक सौ तिरानवे, दो सौ बावन, एक सौ तिहत्तर। हर अटेम्प्ट में आपको कुछ बच्चे ऐसे मिल जाते हैं जिनको सेटअप का फायदा मिलता ही मिलता है। बस आप पुश स्टडी करते रहिएगा, आपको सेटअप का फायदा मिल जाएगा। और पुराने रिजल्ट देखते हैं अपन, देखिएगा लास्ट में देखिएगा तृप्ति वाले के दो सौ दो, एक सौ अठानवे, एक सौ छियानवे, दो सौ छः, दो सौ ग्यारह, दो सौ एक, एक सौ सतानवे, एक सौ सतासी, दो सौ सत्रह, एक सौ चौरानवे, दो सौ बीस। हर अटेम्प्ट में आपको कुछ ना कुछ बच्चे आपको मिल जाएंगे। ये पास्ट के चार के मैंने रिजल्ट रखे थे, इन रिजल्ट के बेसिस पे मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। तो ये एक बेनिफिट आपको मिलता है अगर आप सेट ऑफ का फायदा मिलता है। दूसरा, सिलेबस बच्चों कॉमन होता है। अगर आप Both ग्रुप एक साथ करते हैं ना तो आठ पेपर नहीं है, सात पेपर ही है एक तरह से, कहीं ना कहीं दूसरा सौ नंबर का लगभग आप कॉमन ही पढ़ते हैं, एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप में जाते हैं तो ठीक है। नेगेटिव पॉइंट है कि स्ट्रेस थोड़ा ज़्यादा रहता है, नो डाउट थोड़ा सा ज़्यादा आठ पेपर एक साथ देने पड़ेंगे आपको, एग्जाम में बिल्कुल भी छुट्टियां नहीं होंगी, एक साथ देने पड़ेंगे, तो एग्जाम का स्ट्रेस तो रहता ही है। कंक्लूजन ऑफ द स्टोरी क्या है Both ग्रुप वालों की, उसे देना चाहिए जिसमें पोटेंशियल हो, क्षमता हो देने की। सर अक्षमता हो ये कैसे पता करें? पता करिए बच्चों आपकी अडेप्टिव और ऑब्जर्वेशन स्किल कैसी है। क्या आपको टीचर एक बार जो सवाल करा देता है क्लास के अंदर, क्या घर पे जाके आपको एक ही बार में रिवाइज हो जाता है वो, या आपको दो तीन चार बार करना पड़ता है? अगर आपको दो तीन चार बार करना पड़ता है, इसका मतलब है आपको अपनी पोटेंशियल, आपको अपनी अपडेट अडेप्टिव स्किल के ऊपर थोड़ा सा पॉलिश करना चाहिए, उस पर मेहनत करनी चाहिए, तो आप, आप Both ग्रुप देने लायक हो जाएंगे। अदरवाइज अगर आपको लगता है कि मेरे को एक चीज तीन बार में याद करनी पड़ती है, तो इसका मतलब आप Both ग्रुप के लायक है नहीं। कोचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बता दूं, कोचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से Both ग्रुप फायदे, फायदे का सौदा रहता है क्योंकि हमको फीस ज्यादा मिल जाती है। लेकिन जोक से पार्ट मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर पोटेंशियल ये खुद को तय करना पड़ेगा कि अंदर भूख कितनी है मेरे अंदर, क्या मैं इस, इस स्ट्रेस को, इस, इस अडेप्टिव स्किल को ऑब्जर्व कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। टीचर जो बताता है क्लास में, क्या घर पे जाके वो एज इट इज याद रह जाता है कि नहीं याद? अगर ऐसा है तो आप Both ग्रुप देने लायक है। कंक्लूजन ऑफ द स्टोरी ये है, अदरवाइज आप एक ग्रुप के लिए जाएंगे।
दूसरा बच्चों single लास्ट जो बात है, जो single ग्रुप बच्चों किसको देना चाहिए, देखो single ग्रुप के अंदर एक तो इजी स्टडी रहती है, चार ही पेपर होते हैं, कोचिंग भी चार घंटे की रहती है, हर रोज़ आपको कम से कम भी तीन से चार घंटे पढ़ लेंगे तो काम बन जाएगा आपका, ज़्यादा लोड नहीं लेने का। पाँच से छः महीने में आप आराम से फर्स्ट ग्रुप या सेकंड ग्रुप कोई भी एक चीज़ निकाल सकते हैं। स्ट्रेस कम रहती है बच्चों, चार महीने की क्लास, दो महीने की test series करेंगे। सर नेगेटिव पॉइंट क्या है, जो बच्चों ये बेनिफिट थे यही आपके नेगेटिव पॉइंट है, जो बेनिफिट नहीं मिलेंगे आपको, रैंक सेट ऑफ वगैरह का फायदा नहीं मिलेगा, जो प्रेफरेंस का फायदा नहीं मिलेगा। अगर आपको प्रैक्टिस वगैरह करनी है तो आप आराम से कोई भी ग्रुप कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, लेकिन ये बेनिफिट आपको नहीं मिलेंगे। फाइनल कंक्लूजन क्या है बच्चों, अगर आपके पास टाइम है और अगर आपके पास में पोटेंशियल भी है, गो फॉर Both ग्रुप, और आपको जो भी करना है गो फॉर Both ग्रुप। आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं और cma करना चाहते हैं, आप part time study, part time job और पार्ट टाइम स्टडी वाले कुछ होते हैं, कुछ लोग जो वर्किंग क्लास होती है, अगर आप जॉब वाले बच्चे हैं तो और आपके पास में टाइम नहीं है तो go for single group. Resources होते हुए भी आप Both ग्रुप नहीं कर रहे हैं तो इसके का मतलब आप, आपको नुकसान है उसके अंदर, और आपके पास में रिसोर्सेज नहीं है, आप दिमाग से थोड़े से शार्पन नहीं है, तो उस केस में आपको single ग्रुप करना चाहिए। और कोई सुझाव हो आपका कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछिए, किस मुद्दे पे मुझे आपको साथ में वीडियो और बनानी चाहिए नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आपकी वीडियो कैसी लगी ये भी बताइए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। चैनल को subscribe करने के लिए आज तक मैंने नहीं बोला, लेकिन इस वीडियो में जरूर बोलूँगा क्योंकि मैं, मैंने थोड़ी सी रिसर्च करके आया हूँ। Thank you very much. बाकी कोचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से Both ग्रुप करेंगे, फायदे में रहेगा। Okay, thank you very much. नहीं नहीं जोक से पार्ट। Okay, thank you.